ये मंजली की छोटी बहन है और यहीं पर रहती हैं ये। और मैं इस छोटी बच्ची से जानने की कोशिश करूंगा कि घटना कैसे क्या हुआ था। आपका नाम क्या है बाबू?
रूपा कुमारी।
रूपा कुमारी हुआ।
जी।
घर में 25 तारीख को क्या क्या हुआ था? आप उस दिन मौजूद थे यहाँ पे?
हम थे पर तो सोए थे, हमको नहीं मालूम है।
अच्छा ठीक होता है, कहाँ पर सोए थे आप? मैं आपको भी मंजली का घर दिखा रहा हूँ जहाँ पे ये खूनी खेल खेला गया, जहाँ पर अभिषेक को निर्मम तरीका से मौत का घाट उतारा गया। आप कहाँ पर सोई हुई थी?
मैं यहाँ पे सोई थी।
आप यहाँ पर सोई हुई थी और आपकी बहन दीदी यहाँ पे, वहाँ पर आप सोई हुई थी, यहाँ पे मंजली सोई हुई थी।
जी। और दीदी यहाँ पे। और हाँ। जी, हम वहीं पे सोए थे।
यहाँ पे कौन सोया हुआ था?
जी, वही सोया था।
सोया हुआ था?
जी।
सच बोलिएगा।
जी, सोया हुआ था।
सोया था, ठीक, सोया हुआ था। उसके बाद फिर क्या हुआ?
उसके बाद हमको नहीं मालूम है।
फिर आपका कहा जा रहा है मंजली के द्वारा कि आपका बड़ा भाई आनंद मोहन और छोटा भाई छोटू देख लिया।
जी। जी।
उसके बाद अभिषेक को यहाँ से उठाया और फिर उसको बेरहमी से पिटाई करना शुरू कर दिया। फिर उसको कुल्हाड़ी से काटा गया, फिर उसको मारकर उधर फेंक दिया गया।
ये हमको नहीं मालूम है।
आप ये बताइए, आप रात में सोई हुई थी, इतना चीख चिल्ली हो रहा होगा, हल्ला हो रहा होगा, तो आपने नहीं सुना?
लेकिन यहाँ पे नहीं, हमको नहीं सुनाई दिया। हम क्योंकि टीवी चालू था, हम सो गए थे, हमको नींद में कुछ नहीं।
कैसे सुनाने दिया आपको? टीवी चालू था यहाँ पे?
जी, टीवी चालू था और दादी और दीदी सोई थी। और पहले देख रही, सोई नहीं थी, बैठ कर देख रही थी टीवी दोनों।
दादी कहाँ सोई हुई थी?
हम टीवी देखते सो गए। हमको सोते
दादी उस दिन कहाँ पे थी 25 तारीख को?
वो आगे टीवी देखकर उधर गई थी, थी शादी में देखने।
अभिषेक कब आया था यहाँ पे?
पता नहीं कब आया था, लेकिन हम टीवी देखकर सो गए। हमको सोने के बाद पता नहीं चलता है क्या हो रहा है क्या नहीं, लेकिन हमको नहीं मालूम है।
ये घर में कौन सोता है?
इसमें भाई बढ़ के सोते हैं, दादी के साथ वहाँ पे सोता है।
और छोटका भाई? दादी छोटका भाई यहाँ सोता है, बड़ा भाई यहाँ सोता है, आनंद मोहन।
जी। जी। जी।
ये मंजली की छोटी बहन है जो कह रही है कि मैंने कुछ नहीं देखा, लेकिन इनकी बड़ी बहन मंजली खुद कह रही है कि मैंने अपने आँखों से सब देखा और पुलिस में बयाप्ता उन्होंने बयान दिया, जिसके तर्ज पे इनके बड़े भाई आनंद मोहन और छोटे भाई छोटू को खोजा जा रहा है। और कहानी को समझ सकते हैं कि कहानी का एंगल क्या है। ये वही घर है जहां पर वो घटना का अंजाम दिया गया। जुड़े रहें, मैं आपको इस खबर से अपडेट देता रहूँगा। धन्यवाद आपका।
राजनंदिनी ज्वेलर्स, जहां है हॉलमार्क ज्वेलरी, सोने और चांदी के गहने। आपके लिए हम लाए हैं ट्रेडिशनल ज्वेलरी के साथ साथ आधुनिक डिजाइन के बेहतरीन आभूषण। बीआईएस द्वारा प्रमाणित हॉलमार्क गहने होलसेल रेट में खुदरा खरीदें। Rajnandini jewellers, Johari complex, Bakarganj, Axis bank ATM के सामने, पटना।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।